डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। तो बच्चों, ये Class 5 का हिस्ट्री बुक है और ये चैप्टर 4 है। इस चैप्टर का नाम है 1857केपश्चातनईचुनौतियाँ। तो 1857 में जो सबसे पहली क्रांति अंग्रेज़ों के खिलाफ हुई थी, तो उसके शांत होने के बाद क्या चुनौतियाँ आई, क्या परेशानियाँ आई और अंग्रेज़ों के साथ भी परेशानियाँ आई थी। वे लोग चाहते थे कि इस तरह की जो क्रांति हुई थी वो फिर से दोबारा कभी ना हो। तो ऐसी कई सारी नीतियाँ उन लोगों ने बनाई और इस चैप्टर में इसी से संबंधित बातें दिया हुआ है। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। सन 1857 का स्वाधीनता संग्राम भारतीय इतिहास का गौरवशाली अध्याय है। पहली बार देश के विभिन्न भागों के बीच में एक ऐसे विदेशी शासन के विरुद्ध एकता स्थापित हुई जो संपूर्ण भारत को गुलाम बनाकर उसका शोषण करना चाहता था। अंग्रेज लोग शोषण करना चाहता ही नहीं था, शोषण कर रहा था। जितने समय तक यहाँ पे हिंदुस्तान में वे लोग रहे तो हमेशा ही वो लोग, उन लोग का एक ही टारगेट था कि ज़्यादा से ज़्यादा इस देश को लूट लिया जाए, क्योंकि भविष्य में इसे छोड़ना ही पड़ेगा, हाथ से निकल ही जाएगा। इस काल में अनेक ऐसे योद्धा व नेता उभरे जिनकी वीरता एवं बलिदान ने उन्हें अमर बना दिया। नाना साहब, रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे और कुंवर सिंह जैसे नेताओं की वीरता आने वाली पीढ़ियों को आज़ादी के संघर्ष के लिए मर मिटने की प्रेरणा व देश प्रेम का अनुपम उदाहरण बन गई। उस समय ऐसे ऐसे वीर थे जो हमेशा के लिए अमर हो गए, देश के लिए अपना बलिदान देकर, और उन नेताओं से हमें आज प्रेरणा लेनी चाहिए और आने वाली पीढ़ियों को प्रेरणा मिलती रहेगी कि देश के लिए हमें किस प्रकार से काम करना है। निस्वार्थ भाव से देश को आगे बढ़ाने के लिए काम करना है। आवश्यकता पड़ने पर हमें देश के प्रति स्वयं का बलिदान भी कर देना है। जहां तक क्रांति की योजना अथवा संगठन का संबंध है, वह विश्व की किसी भी क्रांति की योजना और संगठन से कम नहीं थी। परंतु सुंदर व कुशल योजना ही सफलता के लिए पर्याप्त नहीं होती, बल्कि इसे व्यवहार में भी लाने की आवश्यकता पड़ती है। यहाँ पे जो हमारा स्वतंत्रता संग्राम था वो असफल हो गया, तो इसके पीछे यहाँ पे रीजन बतलाया जा रहा है कि वही क्रांति कोई छोटी क्रांति नहीं थी, लेकिन उसको सही से व्यवहार में लाया नहीं जा सका, कहीं ना कहीं कुछ कमी थी जिसके कारण हम लोग असफल हुए थे। उस समय जिस राष्ट्रीय एकता की अत्यंत आवश्यकता थी उसका नितांत अभाव रहा। लोग अपने अपने स्थानों पर लड़ते रहे, परंतु विभिन्न क्षेत्रों में लड़ रही इन शक्तियों के बीच कोई तालमेल नहीं था, संगठन की कमी थी। भारतीय सैनिक जब क्रांति में सम्मिलित हुए तो उन्होंने अनुशासन का ध्यान नहीं रखा। यहाँ पे उन लोगों के बीच एक आग लगा हुआ था, उसके सीने में जो है आग गुलामी का जो उन लोग झेल रहे थे, तो अचानक से वो भड़क गए, मतलब उन लोगों के खिलाफ आवाज़ तो उठा दिया, लेकिन एक सिस्टमेटिक ढंग जो होता है उस हिसाब से वे नहीं चल पाए। एक दूसरे से वे तालमेल बनाकर नहीं रख सके, कौन सी योजना कब चलाना है ऐसा उस समय नहीं कर पाए, जिसके कारण उनमें एकता की कमी हो गई और अकेले लड़कर लड़ाई जीती नहीं जाती है। क्रांतिकारियों में पूर्णतः अनुशासन भी नहीं हो पाया था, क्योंकि जो तिथि रखी गई थी क्रांति के लिए उससे पहले ही उन लोगों ने क्रांति को आरंभ कर दिया और देश के सभी भागों में एक साथ क्रांति नहीं हो पाई। अंग्रेजों को पता चल गया कि क्रांतिकारियों की योजना क्या है और समय रहते ही वे सतर्क हो गए, तो इसलिए विस्फोट को दबा दिया गया।
और यहाँ पे वही चीज़ बतलाया गया है, निश्चित तिथि के पूर्व ही मेरठ के सैनिकों ने विस्फोट कर दिया। परिणाम स्वरूप देश भर में एक साथ संघर्ष नहीं हुआ और अंग्रेज सावधान हो गए। एक बात और भी थी कि अंग्रेजी सेना के पास अच्छे अस्त्र शस्त्र थे, भारतीय सैनिकों के पास उनकी तुलना में उतने अच्छे शस्त्रास्त्र नहीं थे। तो यह कारण भी था, लेकिन यह बहुत बड़ा कारण नहीं कहा जा सकता, लेकिन फिर भी एक कारण था। मुगल बादशाह को लोगों ने भारत का सम्राट अवश्य मान लिया, परंतु वह दिल्ली का ही योग्य नेतृत्व न कर सका। सभी अपने अपने क्षेत्रों में विभिन्न नेताओं के नेतृत्व में लड़ते रहे, जिसके कारण संपूर्ण संग्राम का एक कुशल नेतृत्व न बन सका। हर जगह में जहाँ पे भी लड़ रहे थे वहाँ का एक, वहीं का किसी को एक लीडर मान लिए, अब उसके अनुसार वे लड़ रहे हैं, दूसरे जगह कोई दूसरे लीडर के अनुसार लड़ रहे हैं। इस तरह से हर जगह एक लीडर, अलग-अलग लीडर था, और जिससे कि नेतृत्व की कमी हो गई, कुशल नेतृत्व की। जिन क्षेत्रों को अंग्रेजी शासन से मुक्त करा लिया गया था उनमें अच्छा व कुशल प्रशासन स्थापित करने की दिशा में उचित प्रयास नहीं हुए। सन अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के साथ ही भारतीय इतिहास का एक युग समाप्त हो गया। भारत पर ब्रिटिश सरकार का सीधा नियंत्रण स्थापित हो गया। उस समय तक जब अठारह सौ सत्तावन का युद्ध नहीं हुआ था, उससे पहले ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो तो बहुत पहले से ही आकर यहाँ पे अपना शासन चला रही थी और डायरेक्ट जो है उसका शासन नहीं था, मतलब ब्रिटिश सरकार का शासन डायरेक्ट नहीं था, ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा चल रहा था। लेकिन अठारह सौ सत्तावन के बाद जो है ईस्ट इंडिया कंपनी को वहाँ से हटा दिया गया और अब जो है शासन डायरेक्ट अंग्रेज सरकार के हाथों में चला गया। यहाँ पे बतलाया जा रहा है वही है, ब्रिटिश संसद द्वारा कानून पास कर भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त कर भारत का शासन इंग्लैंड की महारानी के अधीन कर दिया गया। महारानी विक्टोरिया ने एक राजाज्ञा जारी की जिसमें कहा गया कि भारतीय राजाओं के अधिकार सुरक्षित रहेंगे। यहाँ पे ये जो पिक्चर दिया हुआ है उस समय इंग्लैंड की महारानी थी महारानी विक्टोरिया, तो उनको भारत का जो है सत्ता उनको अधीन कर दिया गया और इंग्लैंड की महारानी ने एक नीति पारित की, वहाँ से जारी की और उसमें कहा गया कि भारतीय राजाओं के अधिकार सुरक्षित रहेंगे, अंग्रेजी राज्य में नए क्षेत्र नहीं मिलाए जाएंगे, पुराने रीति रिवाजों को उचित सम्मान दिया जाएगा, न्याय, उदारता तथा धार्मिक सहिष्णुता की नीति अपनाई जाएगी। ऐसी बातें यहाँ पे हिंदुस्तानियों को बहलाने के लिए ही सिर्फ किया गया था, परंतु ये घोषणाएं भारतीय जनता को बहलाने के लिए ही थी, इनके पीछे वास्तविकता कुछ और ही थी। इसके पीछे क्या वास्तविकता थी यहाँ पे आगे दिया गया है। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में सैनिकों की भूमिका महत्वपूर्ण थी। वैसा विस्फोट फिर न हो सके इसलिए सेना का पुनर्गठन किया गया। भारतीय सैनिकों को तोपखाने व शस्त्रागारों से अलग रखने का निर्णय लिया गया। यूरोपीय सैनिकों की संख्या बढ़ाई गई। सेना के सभी अधिकारी अंग्रेज थे। यहाँ पे इस तरह की नीति अपनाई गई ताकि विस्फोट मतलब उस तरह की क्रांति फिर से दोबारा ना हो सके। यदि भारतीय सैनिकों के पास कुछ भी ऐसी व्यवस्था जिससे कि उसको हथियार मिल जाए तो ये बहुत बड़ी संभावना बन जाती है कि स्वतंत्रता संग्राम जिस प्रकार से अठारह सौ सत्तावन में हुआ था भविष्य में जल्दी ही उनके खिलाफ फिर से होगा। इसीलिए उन लोगों ने क्या किया, ऐसे जगहों में भारतीय सैनिकों को रखा जो उन लोगों को हथियार कम से कम मिल सके, तोपखाने से अलग, शस्त्रागारों मतलब जहाँ पे अस्त्र शस्त्र रखा जाता है, वैसी जगहों से उन लोगों को अलग रखा गया। इसके अलावा अंग्रेज़ों ने अपनी सैनिकों की संख्या बढ़ा ली और जितने भी उसके बड़े अधिकारी होते थे वे सिर्फ अंग्रेज हुआ करते थे। वहाँ पे भारतीय सैनिकों को कोई जगह नहीं दिया जाता था, जिसके कारण सत्ता उनके हाथ में बनी रहे। ब्रिटिश सरकार ने भारतीय राजाओं को अपना सहयोगी मान लिया। कई जमींदारों को राजा का दर्जा दिया गया। इन राजाओं का दरबार लगता था। भारतीय राजाओं के दरबारों में वे अपने वैभव का प्रदर्शन करते थे। चूँकि इनका अस्तित्व ब्रिटिश शासन पर निर्भर करता था, इसलिए ये उसके निष्ठावान समर्थक बन गए। अब यहाँ पे अंग्रेज लोग इस तरह का एक चाल चलते थे कि वहाँ के जो जागीरदार और जमींदार होते थे उन लोगों को राजा की तरह दर्जा दे दिया गया। हालांकि उन लोगों ने इस तरह से करने का इसका कारण यही था कि उससे उनको समर्थन मिल जाए, इसीलिए वे लोग उसको एक राजा की तरह मान लिए, उसको सहयोग करते थे और उन लोगों का दरबार भी लगता था। और वहाँ पे जितने भी भारतीय राजा होते थे अपने वैभव का, अपने समृद्धि का प्रदर्शन क्या करते थे। इस तरह की चीज़ें वहाँ पे होने लगी, जिसके कारण जितने भी वहाँ पे ज़मींदार थे वे लोग अंग्रेज़ों के समर्थक बन गए। इनके दरबारों में नियंत्रण के लिए एक एक अंग्रेज अधिकारी रेजिडेंट की नियुक्ति की गई, जो राजा की समस्त गतिविधियों पर नियंत्रण रखता था। वहाँ पे भी एक अंग्रेज अधिकारी रहता था और वह देखता रहता था कि वहाँ पे किसी तरह का अंग्रेज़ों के खिलाफ कोई आवाज़ ना उठे, कोई गड़बड़ी ना हो, इसीलिए वहाँ पे भी अंग्रेज अधिकारी को रखा जाता था। अनेक भारतीयों को अंग्रेज भक्त और समर्थक बनाने के लिए राय साहब, राय बहादुर, खान साहब, खान बहादुर व सर की उपाधियां बांटी गई या उन्हीं लोगों को बांटी जाती थी जो अंग्रेजों की सहायता करते थे। यहाँ पे एक प्रलोभन दिया गया इस तरह का, उनके नाम में थोड़ा सा बदलाव किया गया, साहब करके उनको नाम को रखा गया, जिससे कि उनको लगे कि वे भी कुछ ऊंचे पद पे हैं। इस तरह की उपाधियां देकर उन लोगों को अपने साथ मिलाया गया और वैसे लोगों को इस तरह की उपाधियां दिया जाता था जो अंग्रेजों के सहायक होते थे, उनकी सहायता करते थे। भारत में पूर्ण राजनीतिक सत्ता स्थापित होते ही अंग्रेजों को यह चिंता हुई कि कैसे इसे अस्थायी बनाया जाए। इसके लिए भारतीयों की धर्मनिष्ठा एवं स्वाभिमान को नष्ट करने की नीति अपनाई गई। अंग्रेजों ने कहा कि ईश्वर ने इंग्लैंड को हिंदुस्तान का विशाल साम्राज्य इसलिए सौंपा है कि हम इस देश में ईसाई धर्म की स्थापना करें। यहाँ पे आप ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पे ध्यान दे सकते हैं, ये धर्म के मामला पे इन लोगों ने छेड़छाड़ किया। अंग्रेज लोग जानते थे कि भारतीय सब कुछ कर सकता है, लेकिन अपने धर्म निष्ठा जो है, अपने धर्म को नहीं छोड़ सकता, उसे बदल नहीं सकता, छोड़ नहीं सकता। इस तरह की तो उन लोगों ने ये नीति अपनाई कि अगर इसके धर्म में परिवर्तन ला दिया जाए तो अस्थायी रूप से, मतलब हमेशा के लिए इस देश पे राज किया जा सकता है। इसीलिए उन लोगों ने ईसाई धर्म को यहाँ पे फैलाना शुरू किया। इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए प्रबल प्रयत्न आरंभ हुए। चौराहे चौराहे पर ईसाई पादरी हिंदुओं के देवी देवताओं व मुसलमानों के पैगंबरों के प्रति असभ्य शब्दों का प्रयोग करते और ईसाई धर्म की तारीफ के पुल बांधते, जो हिंदुस्तानी धर्म जो हिंदुस्तानी अपना धर्म छोड़कर ईसाई धर्म ग्रहण करता उसे उच्च पद प्रदान किया जाता। इन पादरियों को सरकारी खजाने से वेतन दिया जाता था। इस काम को पूरा करने के लिए कई पादरियों को जो है काम पे लगाया गया। वे चौराहे चौराहे जाकर और हिंदुओं के देवी देवताओं उसकी अवहेलना किया जाता था। मुसलमानों के जो पैगंबर होते थे उसके प्रति असभ्य शब्द उन लोग बतलाते थे और ईसाई धर्म को सबसे अच्छा धर्म मानते थे। तो धर्म हमें एक साथ मिलकर रहने के लिए बतलाता है, ना कि हमें किसी और धर्म का अवहेलना करने के लिए बतलाता है, उसकी निंदा करने के लिए नहीं बतलाता है। तो धर्म अपने जगह पे सही है, लेकिन उसको मानने वाले जो है उस धर्म को समझ नहीं पाते हैं। और इन पादरियों को सरकारी खजाने से वेतन दिया जाता था ऐसा काम करने के लिए। और आज भी ईसाई धर्म हमारे देश में है। मैं आप लोगों को बतला दूं कि आज भी हमारे देश में ईसाई धर्म मौजूद है। सभी प्रकार के जितने भी धर्म हैं लगभग लगभग हमारे देश में है ही। हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है, यहाँ सभी धर्मों को सम्मान दिया जाता है। और यहाँ पे जैसे कि लिखा हुआ है कि अपना धर्म छोड़कर ईसाई धर्म ग्रहण करता उसे उच्च पद प्रदान किया जाता। तो आज भी ये चीज़ लागू है। बहुत सारे एसटी मतलब आदिवासी लोगों को मैंने देखा है कि वे लोग जो है अपना धर्म को छोड़कर ईसाई धर्म अपना लेते हैं। उसके लिए ईसाई धर्म वाले जो होते हैं उसको कुछ पैसे देते हैं या फिर कुछ इस तरह का काम दे देते हैं जिससे उसका गुजारा आसानी से चल सके। तो पैसे के प्रलोभन में धर्म का बदलाव किया जा रहा है, आज भी जारी है। अंग्रेजों ने एक ऐसी शिक्षा आरंभ की जिसका स्वरूप लॉर्ड मैकाले ने निर्धारित किया था। लॉर्ड मैकाले का कहना था, हमें शिक्षा के द्वारा युवकों का निर्माण करना होगा जो रंग रूप से भारतीय तो अवश्य होगा, पर विचार, भाषा, बुद्धि से वह अंग्रेज होगा। तो इसका बहुत लंबी सोच था लॉर्ड मैकाले, इसके बारे में आप आगे भी पढ़ेंगे। इसका लंबी सोच था कि बच्चों को इस तरह से ट्रीट किया जाए कि वे भारतीय तो रहेंगे, शरीर से ही भारतीय रहेंगे, लेकिन बुद्धि मन से एक अंग्रेज के रूप में रहेंगे, अंग्रेज बन जाएंगे। उसको इस तरह से उसके अंदर शिक्षा दिया जाए। उनके स्कूलों से थोड़ी बहुत अंग्रेजी पढ़कर जो बाबू लोग निकलते उन्हें दफ्तरों में नौकरियां मिल जाती थी। वे अंग्रेजों का गुणगान करते थे, देश के प्रति उनमें निष्ठा का अभाव था। ऐसी नौकरी मुझे नहीं लगता किसी को चाहिए, अपने देश का निंदा करके नौकरी लेकर अंग्रेजों का गुणगान करे। वैसे भारतीय भारतीय नहीं होंगे। उस समय इस तरह से लोगों को प्रलोभन देकर देशभक्ति की भावना को उसके मन से निकालने का प्रयास किया जा रहा था। अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के पश्चात अंग्रेजों ने भारतीय समाज में फूट डालने की नीति अपनाई। इस युद्ध में हिंदुओं व मुसलमानों ने कंधे से कंधा मिलाकर संघर्ष कर अपना बलिदान दिया था। इसलिए हिंदू व मुसलमानों में भेदभाव पैदा करने के लिए मुसलमानों को उकसाने के कार्य किए गए। यहाँ पे अंग्रेज लोग हमेशा से ही फूट डालो शासन करो, यह नीति शुरू से ही अपनाते हुए वे लोग शासन कर रहे थे। उन्होंने देखा कि हिंदुस्तान में सभी लोग अलग-अलग राज्य बसाए हुए हैं, इसीलिए वे लोग यहाँ पे ऐसा कर सके। जब देखा कि हिंदू मुस्लिम मिलकर संघर्ष कर रहे हैं आज़ादी के लिए, तो उन लोगों ने हिंदू और मुसलमानों के बीच कुछ इस तरह की भावनाएं पैदा करने की कोशिश किया कि ये दोनों अलग हो जाए। अलग-अलग रहने से क्या होगा, इसकी शक्ति जो है कम हो जाएगी और हम आसानी से इन पे शासन कर सकेंगे। तो यहाँ पे प्रयास किया गया, लेकिन कहते हैं कि किसी भी गलत चीज़ का जब आप प्रयास करते हैं तो आपका वो प्रयास कभी पूरा नहीं होता, क्योंकि वो काम ही सही नहीं होता।
इस प्रकार अठारह सौ सत्तावन के बाद अंग्रेजों की नीति में अनेक परिवर्तन हुए। यह नीति पहले की अपेक्षा कई दृष्टियों से अधिक हानिकारक थी। अंग्रेज शासकों ने सोचा कि भारत को अनेक वर्गों में बंटा हुआ रखकर ही वे अपने राज्य को मजबूत व अस्थायी रख सकते हैं। तो पहले से ही ये सोच था कि जब तक ये बंटा रहेगा तब तक हम यहाँ पे शासन कर सकेंगे। तो इसीलिए हमेशा वे प्रयास करते रहते थे कि यहाँ पे जितने भी राज्य है, जितने भी भाग है यहाँ पे ज़्यादातर बटा हुआ हो और हम यहाँ पे शासन करते रहे। इसलिए अंग्रेज सरकार ने राजाओं और जमींदारों का समर्थन किया, परंतु इस बीच भारतीय समाज में अनेक परिवर्तन हुए। सामाजिक व धार्मिक सुधार तथा सांस्कृतिक जागरण एवं राष्ट्रीय पुनरुत्थान की एक ऐसी लहर चली कि उससे एक शक्तिशाली आंदोलन प्रारंभ हुआ। यहाँ पे जिसके बतलाएं कि गलत जो सोच होता है वो कभी पूरा नहीं होता है, और यहाँ पे वैसा ही हुआ। उन लोगों ने राजाओं जमींदारों को समर्थन दिया ताकि राजा और जमींदार उसके समर्थन में खड़े रहे, उसका सहयोग करे। ऐसा हुआ जरूर, लेकिन यह ज़्यादा समय तक नहीं चला। भारतीय समाज में कई तरह के बदलाव आने लगे। धार्मिक सुधार, सांस्कृतिक जागरण एवं राष्ट्रीय पुनरुत्थान की एक ऐसी लहर चली। मतलब ऐसे लोग पैदा हो गए कि देश को बचाने के लिए, देश को आज़ाद करने के लिए वे जो है लोगों को जागरूक करने लगे और एक शक्तिशाली आंदोलन प्रारंभ हुआ, जिसे हम अगले पाठ में पढ़ेंगे। इस जागरण के साथ ही देश की स्वतंत्रता के लिए संघर्ष का एक नया युग प्रारंभ हुआ। तो एक नया युग क्या प्रारंभ हुआ, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे इस चैप्टर में क्या क्वेश्चन दिया हुआ है देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर वन, यहाँ पे पांच क्वेश्चन दिया गया है और क्वेश्चन नंबर टू रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे मैं इसका क्वेश्चन नंबर टू का आंसर मैं आपको आगे नहीं दूंगा, आप यहाँ पे ध्यानपूर्वक इसको देखकर समझ लें। यहाँ पे जितने भी वर्ड भरे हुए हैं लगभग सही है, कुछ स्पेलिंग जो है वो मिस्टेक हो सकता है, इसीलिए मैं जिसका भी स्पेलिंग मिस्टेक रहेगा मैं उसको स्क्रीन पे आपको लिख कर दिखा दूंगा इसका आंसर किस तरह से होगा। और क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पे दिया हुआ है, यह भी क्वेश्चन आंसर ही है, जिसमें कि बतलाया जा रहा है अपने आचार्य जी व माता पिता की सहायता ले सकते हैं। मतलब इसमें विस्तार से लिखने के लिए कहा जा रहा है, तो इसमें आंसर जो होगा इसका थोड़ा सा लॉन्ग होगा। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे भरा हुआ है, जो भरा हुआ है वो बिल्कुल सही है। प्रथम स्वाधीनता संग्राम के पांच प्रमुख सेनानियों व उनके स्थानों के नाम लिखिए। यहाँ वैसे क्रांतिकारियों के नाम हैं जिन लोगों ने देश के लिए अपना बलिदान कर दिया। तो फर्स्ट में दिया हुआ मंगल पांडे और यह स्थान दिया हुआ है, ये कहाँ से थे? उत्तर प्रदेश के। कुंवर सिंह बिहार के थे, नाना साहब उत्तर प्रदेश कानपुर के थे, रानी लक्ष्मीबाई उत्तर प्रदेश वाराणसी और तात्या टोपे महाराष्ट्र के थे। तो यहाँ पे आंसर जो है बिल्कुल सही है। और लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, ऑप्शनल क्वेश्चन है ये, एमसीक्यू, सही विकल्प पर सही का निशान लगाएं। प्रथम स्वाधीनता संग्राम कब हुआ? तो अठारह सौ सत्तावन में हुआ, यहाँ पे लगा हुआ है अठारह सौ सत्तावन। स्वाधीनता संग्राम में सर्वप्रथम विस्फोट कहाँ हुआ? तो मेरठ में हुआ था, वहाँ पे समय से पहले ही क्रांति चालू हो गई थी। तो ये हो गया। अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के बाद भारत पर किसका नियंत्रण हो गया? तो ब्रिटिश सरकार का नियंत्रण हो गया, इंग्लैंड की महारानी विक्टोरिया के अधीन कर दिया गया सत्ता को। अंग्रेज भारत में किस धर्म को बढ़ावा देते थे? ईसाई धर्म को, क्योंकि वे ईसाई धर्म को ही मानते हैं, इसीलिए इसको बढ़ावा देते थे। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का स्वरूप किसने निर्धारित किया? लॉर्ड मैकाले ने। लॉर्ड मैकाले ने भारतीय शिक्षा की स्वरूप को निर्धारित किया। वे चाहते थे कि भारतीय लोगों को अंग्रेजों के जैसा बनाया जा सके।
तो इसमें जितने भी क्वेश्चन आंसर बाकी हैं तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दे देता हूँ। यह है चैप्टर फोर का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अठारह के स्वतंत्र युद्ध की विफलता के चार प्रमुख कारण लिखिए। अठारह के स्वतंत्र युद्ध की विफलता के चार प्रमुख कारण हैं राष्ट्रीय एकता की कमी, क्रांतिकारियों के बीच तालमेल की कमी, संगठन की कमी, क्रांतिकारियों में अनुशासन की कमी। इंग्लैंड की रानी का शासन होने पर क्या घोषणा की? इंग्लैंड की रानी का शासन होने पर यह घोषणा की गई कि भारतीय राजाओं के अधिकार सुरक्षित रहेंगे, अंग्रेजी राज्य में नए क्षेत्र नहीं मिलाए जाएंगे, पुराने रीति रिवाजों को उचित सम्मान दिया जाएगा। अपने समर्थक पैदा करने के लिए अंग्रेजों ने क्या नीति अपनाई? अंग्रेजों ने अपने समर्थक पैदा करने के लिए राय साहब, राय बहादुर, खान साहब, खान बहादुर और सर की उपाधियां बांटी। अठारह के पश्चात अंग्रेजी शासन की नीतियों में क्या-क्या प्रमुख परिवर्तन हुए? अठारह के पश्चात अंग्रेजों ने भारतीय समाज में फूट डालना शुरू कर दिया। हिंदुओं और मुसलमानों में भेदभाव पैदा करना शुरू किया। राजाओं और जमींदारों का समर्थन करने लगा। अठारह की क्रांति के समय भारत में किसका शासन था? अठारह की क्रांति के समय भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन था। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से दीजिए। इसके लिए अपने आचार्य जी व माता पिता की सहायता ले सकते हैं। अठारह के बाद महारानी की घोषणा का अंग्रेजों ने कहाँ तक पालन किया? अठारह के बाद महारानी विक्टोरिया की घोषणाएं भारतीय जनता को बहकाने के लिए ही थी। इसके पीछे वास्तविकता कुछ और ही थी। वैसा विस्फोट दोबारा ना हो सके इसलिए सेना का पुनर्गठन किया गया। भारतीय सैनिकों को तोपखाने व शस्त्रागारों से अलग रखने का निर्णय लिया गया। ब्रिटिश सैनिकों की संख्या बढ़ाई गई। सेना के सभी अधिकारी अंग्रेज थे। क्वेश्चन नंबर ख, अंग्रेजों की फूट डालो राज करो की नीति का हमारे देश पर क्या प्रभाव पड़ा? अंग्रेजों की फूट डालो राज करो की नीति हमारे देश की एकता को तोड़ने में सफल ना हो सकी। इस युद्ध में हिंदुओं व मुसलमानों ने कंधे से कंधा मिलाकर संघर्ष कर अपना बलिदान दिया था, इसलिए इनके बीच भेदभाव पैदा करने के लिए मुसलमानों को उकसाया गया। परंतु इसी बीच भारतीय समाज में राष्ट्रीय पुनरुत्थान प्रारंभ हो गई थी। अठारह की क्रांति असफल क्यों हुई? अठारह की क्रांति असफल होने के पीछे कई कारण थे। उस समय जिस राष्ट्रीय एकता की आवश्यकता थी उसका हमेशा कमी रहा। लोग अपने अपने स्थानों पर लड़ रहे थे, उनके बीच कोई तालमेल नहीं था। निश्चित तिथि से पूर्व क्रांति विस्फोट हो गई। भारतीय सैनिकों की अपेक्षा अंग्रेजी सैनिकों के पास अच्छे अस्त्र शस्त्र थे, यही कारण था असफल होने का। और इसके साथ ही यहाँ चैप्टर एक समाप्त हो जा रहा है और इसके बाद मात्र दो चैप्टर बचा हुआ है, वो क्लियर हो जाता है। अगर उसको मैं बना देता हूँ तो फिर पूरा बुक खत्म हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारे इस वीडियो से आप लोगों को ज़रूर मदद मिल रहा होगा। अगर आप लोगों को मदद मिल रहा है तो आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास, और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और इसके नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।